हाय फ्रेंड्स, आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ मूंग दाल से बनने वाला ये बहुत ही टेस्टी स्नैक्स जिसे आप एक बार बना के आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसे कितने दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं दाल से बनने वाला ये बहुत ही टेस्टी और इजी स्नैक्स। तो इसके लिए यहाँ पे हमें चाहिए धुली हुई मूंग दाल, जो पीली वाली मूंग की दाल होती है वो यहाँ पे हमें लेनी है और इसे ना हमें रात भर के लिए पानी में भिगोना है। इससे क्या है, दाल अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी और पीसने में हमें आसानी होगी। इसलिए दाल को आपको या तो ओवरनाइट भिगोना है या चार से पाँच घंटे तो कम से कम आपको इसे भिगोना है। इससे क्या है, पीसने में आसानी होगी और इस, इसका ना हमें एकदम फाइन पेस्ट बनाना है। और इसे पीसते समय हमें बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत लगे तो आप एक या दो चम्मच ही इसमें पानी डालें, वरना आप इसे बिना पानी डाले ही पीसें। मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं किया है और ये देखिए एकदम फाइन पेस्ट हमें इसका बनाना है। आपको बस एक चीज़ का यहाँ पे ध्यान रखना है, इसमें दाल बिल्कुल भी साबुत नहीं रहनी चाहिए, एकदम आपको अच्छे से इसे पीस लेना है। अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसी तरीके से बाकी पहले सारी दाल को पीस के हम रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए सारी दाल को हमने पीस लिया है और एकदम फ्लफ़ी सी ये दाल हो गई है पीसने के बाद। तो चलिए अब इसमें बाकी सारी चीज़ें ऐड कर देते हैं। हम इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी को ना आप अच्छे से क्रश करके डालिएगा और साथ ही में हम डाल देंगे इसमें आधा चम्मच अजवाइन। तो अजवाइन को भी आपको ना हथेली पे रख के इस तरीके से क्रश करके डालना है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और साथ ही में हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ पे आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाला है और आधा चम्मच ही हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर आपको इसमें थोड़ी सी ज़्यादा डालनी है, इससे क्या है कलर बहुत ही अच्छा आएगा। पहले इन सारी चीज़ों को दाल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम डालेंगे तेल। तो तीन से चार बड़े चम्मच हम इसमें तेल डालेंगे। सरसों के तेल का यहाँ पे आपको यूज़ नहीं करना है, नॉर्मल जो भी आप तेल लेते हैं वो यहाँ पे आप डाल दीजिए। तेल को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम डालेंगे मैदा। तो मैंने यहाँ पे एक बाउल मैदा ले लिया है, ये हम इसमें डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो मैदा कितनी इसमें मैंने बाद में डाली है मैं आपको बताऊंगी बाद में वीडियो में। आपको यहाँ पे कोई मेज़रमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है कि दाल कितनी लेनी है और मैदा कितना लेना है। दाल आप चाहे जितनी मर्जी ले सकते हैं। मैदा आपको इसमें इतनी डालनी है कि इसमें अच्छे से डो बन जाए। यहाँ पे हमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, इसी दाल के अंदर हमें मैदे को डालना है और गुथना है। तो इसलिए थोड़ी-थोड़ी करके आप इसमें मैदा डालिए, एक साथ ना डालें। तो टोटल मैंने यहाँ पे दो बाउल इसमें मैदा डाली है इतनी दाल में, और मैंने यहाँ पे जो दाल ली थी ना वो एक बाउल ली थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आटा गुथ के हमारा रेडी है। बाद में थोड़ा सा इसके ऊपर तेल लगाएंगे और एक बार अच्छे से और मसल लेंगे और इसे ढक के हम पाँच मिनट के लिए उठा के साइड में रख देंगे।
और अब हम लेंगे कटोरी और कटोरी में हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ पे हमें ये तीन बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर लेना है और जितना हम कॉर्नफ्लोर लेंगे उतना ही हम देसी घी लेंगे। इसका हमें ना पेस्ट बनाना है, एकदम स्मूथ पेस्ट इसका बनाना है। तो दोनों की जो क्वांटिटी है वो बराबर लेनी है। हाँ ये हो सकता है कि घी थोड़ा सा इसमें ज़्यादा डले, तो मैं इसमें तीन बड़े चम्मच घी डाल रही हूँ। तीन चम्मच ही मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर लिया है। कॉर्नफ्लोर या अरारोट आप कुछ भी ले सकते हैं। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और ये देखिए इस तरीके का हमें पेस्ट चाहिए। तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं लेना है, बस इस तरीके से हमें इसका पेस्ट बनाना है जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। अच्छे से हम इसको फेंट लेंगे और एकदम स्मूथ सा इसका पेस्ट बना के रेडी करेंगे। तो ये भी रेडी है, इसे उठा के साइड में रख देंगे। और अब चलिए इसका मसाला बना लेते हैं जो हमें बाद में इसके ऊपर डालना है। तो उसके लिए हमें चाहिए एक छोटा चम्मच काला नमक, एक छोटा चम्मच ही हम इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर, आधा छोटा चम्मच से ज़्यादा हम इसमें डालेंगे प्लेन नमक और आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको चटपटा ज़्यादा पसंद है तो आप लाल मिर्च पाउडर इसमें एक छोटा चम्मच भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा बहुत ही चटपटा खट्टा वाला हमारा ये मसाला बन के रेडी है। इसे भी साइड में रख देंगे और दूसरी साइड इस आटे को रखे हुए पाँच मिनट हो चुके हैं, एक बार और अच्छे से इसको मसल लेंगे। इस दौरान अगर आपको लगता है कि ये थोड़ा सा पतला हो गया है आटा तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा और डाल सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा टाइट आटा आपको नहीं लेना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं लेना है। जिस तरीके का नॉर्मली हम चपाती के लिए जो आटा गूँथते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही हमें लेना है। अब इसमें से छोटी सी हम लोई लेंगे, थोड़ी सी बड़ी लोई लेनी है क्योंकि हमें इसे थोड़ा सा बड़ा बेलना है। तो इसके ऊपर हम लगाएंगे सूखा मैदा और इसको बेलेंगे और थोड़ा पतला बेलेंगे। तो इसके ऊपर सूखा मैदा आपको ज़रूर लगाना है, नहीं तो क्या है बेलने में आपको दिक्कत होगी। तो देख सकते हैं आप मैंने इसको कितना पतला बेला है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने पेस्ट बना के रेडी किया है इसे हम इसके ऊपर लगाएंगे। तो उंगलियों से ना इस तरीके से इसको फैला लेंगे, अच्छे से फैला लेना है, पतली सी इसकी लेयर लगानी है उंगलियों से या ब्रश का भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से ना हम चारों साइड इसके अच्छे से इस पेस्ट को लगा देंगे। और इस पेस्ट को लगाने के बाद इसके ऊपर हम थोड़ा सा सूखा मैदा डस्ट करेंगे। इससे सूखा मैदा भी आपको इसमें ऊपर से ज़रूर डस्ट करना है, इससे क्या है काफ़ी सारी इसमें लेयर्स बनेंगी और जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो वो सारी लेयर खुल जाएगी। अब इसे फोल्ड कैसे करना है ये देखिए आप वीडियो में देख लिए, एक साइड से उठाना है आधा फोल्ड करना है और दूसरी साइड से उठाना है आधा फोल्ड करना है। एक के ऊपर एक को नहीं रखना है, बिल्कुल ऐसे ही आपको फोल्ड करना है जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं, तभी आपकी जो इसकी लेयर है ना काफ़ी ज़्यादा बनेगी। तो फिर से हम इसके ऊपर इस पेस्ट को लगाएंगे और इसके ऊपर फिर से हम सूखे आटे को डस्ट करेंगे इस तरीके से। और अब दूसरी साइड से उठा के इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, यहाँ से भी दूसरी साइड से उठाएंगे, इसको फोल्ड करेंगे और फिर से हम इसके ऊपर लगाएंगे सूखा मैदा और इसको बेलेंगे। अब हम इसको भी हमें गोल नहीं बेलना है, इसी शेप में बेलना है और लंबा बेलना है और थोड़ा सा पतला बेलना है। तो देखिए इस तरीके से इसको बेलेंगे। मैं आपको वीडियो में पूरा दिखाऊंगी, स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है, बस इसी तरीके से आपको ये इसकी ये लेयर बनानी है। तो इसको पतला बेलना है और थोड़ा सा बड़ा बेलेंगे। बीच बीच में थोड़ा सा सूखा मैदा लगा लें, इससे क्या है आपको बेलने में आसानी होगी। फिर से आप देख सकते हैं बिल्कुल पतला बेला है इसको। और फिर से हम इसके ऊपर इस पेस्ट को लगाएंगे और फैलाएंगे। बस थोड़ी सी जो मेहनत यहाँ पे लगती है ना, वो इसको फोल्ड करने में लगती है, बाकी इसमें कोई भी मेहनत नहीं है। और बहुत ही ये क्रिस्पी लेयर वाले हमारे namakpare बनके रेडी होंगे। आप इसे बना के आराम से स्टोर करके रख सकते हैं, एक हफ्ते तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। किसी भी एयर टाइट डब्बे में आप इसे भर के रखिए। तो फिर से उस पेस्ट को लगाने के बाद उसके ऊपर सूखे मैदे को डस्ट करेंगे और फिर से हम इसे एक के ऊपर इस तरीके से फोल्ड करेंगे, दोनों साइड से, एक के ऊपर एक नहीं करेंगे, बस आसपास में इस तरीके से चिपकाते हुए इसको फोल्ड करेंगे। फिर से हम इसके ऊपर इस पेस्ट को लगाएंगे और सूखे मैदे को इसके ऊपर डस्ट करेंगे। और अब हम क्या करेंगे, एक साइड से उठाएंगे और दूसरी साइड से इसके ऊपर इसको चिपका देंगे ऐसे, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं बिल्कुल वैसा ही आपको फोल्ड करना है जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। बस अब इसे फोल्ड करने के बाद अब हम इसे दोबारा और फोल्ड नहीं करेंगे, बस अब हम इसे हल्के हाथों से ऐसे बेलेंगे। थोड़ा सा इसको पतला कर लेंगे, अभी ये थोड़ा सा मोटा है, लेकिन ध्यान रखें हमें इसे बहुत ज़्यादा मतलब पतला नहीं करना है, थोड़ा सा मोटा ही रखना है, इसलिए बहुत ही हल्के हाथों से आप इसे बेलिएगा। तो देख सकते हैं थोड़ा सा ही मैंने इसको बेला है और अब हम इसे काटेंगे। तो काटना हमें इस तरीके से है, आधा आधा इंच की दूरी पे काटेंगे, बहुत ज़्यादा मोटी मोटी नहीं काटनी है, आधा आधा इंच की दूरी पे हम इसको इस तरीके से काटेंगे। और ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आएगा और साथ ही में ये हेल्दी भी है क्योंकि हमने इसमें मूंग दाल डाली है। आप चाहें तो मैदे की जगह इसमें नॉर्मल आटा भी डाल के इसको बना सकते हैं। तो देख सकते हैं आप इस तरीके से पहले सारे हम काट के रेडी कर लेंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी सारी लेयर्स इसमें आपको दिख रही हैं, लेकिन जब आप इसे फ्राई करेंगे ना तो सारी लेयर आपको दिखने लगेंगी। और अब हम चलते हैं इन्हें फ्राई करने के लिए। तो फ्राई करने के लिए पहले तेल को आप अच्छे से गर्म कर लें, फिर गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पे कर दें और एक एक करके हम इसमें डालेंगे। तो बहुत ज़्यादा तेल गर्म नहीं करना है, पहले तेल को गर्म करके गैस की फ्लेम को फिर लो टू मीडियम पे कर देंगे। अब एक एक करके इसमें डालेंगे और इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। एक साथ बहुत सारे आप इसमें ना डालें, नहीं तो क्या है ये फूलेंगे भी नहीं और आपस में मतलब एकदम इसकी लेयर खुलेगी नहीं, इसलिए थोड़े थोड़े करके हमें इन्हें फ्राई करने हैं। और फ्राई आप इसे अच्छे से कर लीजिए। जैसे आप देखेंगे इसका कलर चेंज हो गया है, क्रिस्पी हो गए हैं, तब तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। बीच बीच में इसको इस तरीके से पलटते रहेंगे और आप देखेंगे जैसे जैसे ये फ्राई हो रहे हैं धीरे धीरे इनकी लेयर्स खुलनी शुरू हो गई है।
तो ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इसे निकाल लेते हैं और तुरंत ही गरम-गरम इसे किसी भी बड़े से बर्तन में हम निकालेंगे और जो हमने मसाला रेडी किया है वो हम इसके ऊपर डालेंगे। तो ये मसाला हमें इसके ऊपर गरम-गरम में ही डालना है, जिससे कि इसके ऊपर चिपक जाए। और ये लीजिए, यहाँ पे ये बहुत ही टेस्टी हमारे लेयर वाले namakpare बनके रेडी हैं और दाल वाले बने हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर ना करते हुए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।